नमस्कार दोस्तों, YCT Publication के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं प्रमोद पांडे आपको प्रावधिक कला के क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूं। हम लोग अब आ गए हैं, प्रागैतिहासिक कर लिए हैं और सिंधु सभ्यता पे आ गए हैं। सिंधु सभ्यता से कला के कुछ 50 क्वेश्चन कल हमने किए थे, कुछ क्वेश्चन आज करेंगे जो सिंधु सभ्यता कला से रिलेटेड एग्जाम में आते हैं। ठीक है, आते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, हड़प्पा से भारत प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प पुरुष धड़ जो बना हुआ है वो किस चीज का बना हुआ है? तो इस तरह के क्वेश्चन आप जान लीजिए। मैंने कल ही बताया था कि नॉर्मली ये जो पुरुष धड़ मिला हुआ है या बहुत सारी मोहरें मिली है, मोहरें तो मिट्टियों की बनी है, ठीक है, कुछ ही मूर्तियां धातु की मिली हुई हैं, जैसे नर्तकी की मूर्ति थी, थी। तो यहाँ पे लाल चूने पत्थर का उपयोग हुआ है। किसका ये उपयोग हुआ है? लाल चूने पत्थर का उपयोग हुआ है, जिसमें साल ओढ़े हुए एक क्या कहते हैं दाढ़ी वाला पुरुष की फोटो मिली हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए, ये जो क्वेश्चन है ये देखिए टीजीटी 2016 में आर्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। यहाँ पे वही क्वेश्चन कराया जाना है जो एग्जाम में आए हुए, बनाए हुए क्वेश्चन नहीं है। प्रमाण के साथ आप पेपर उठा के देख सकते हैं, ये क्वेश्चन आया हुआ है। इससे आपको जानकारी मिलेगी किस तरह से आपको एग्जाम के लिए प्रिपेयर होना है और किस पोर्शन से क्या-क्या चीजें पढ़नी है। हम लोग का मेन उद्देश्य ये भी है। इसके अलावा इसकी व्याख्या है जो ई बुक पे या यहाँ भी विस्तृत ढंग से उपलब्ध है। जब आप पढ़ेंगे या इस बुक को आप हार्ड कॉपी भी मंगा के पढ़ सकते हैं, तो व्याख्या से आपके और चीजें भी क्लियर हो जाएंगी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा रिलेटेड है, नो डाउट ये भी सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड होगा। धौलावीरा एक पुरातात्विक स्थल है और ये संबंध रखता है किससे? भारत में जब उत्खनन कार्य हुआ सिंधु काल का, तो धौलावीरा एक बड़ा स्थल खोजा गया। मोहनजोदड़ो हड़प्पा के बाद तीसरा बड़ा स्थल धौलावीरा है और ये भारत में स्थित है, गुजरात में सिंधु घाटी काल से रिलेटेड स्थल है। पूर्वी, पश्चिमी और मध्य तीन टीलों में बटा है, जबकि नॉर्मली सिंधु सभ्यता के जो नगर हैं वो दो टीलों में बटे हैं। यही एक नगर है जो तीन टीलों में बटा हुआ है। इसके अलावा इसकी एक बाउंड्री वॉल भी मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है, डांसिंग गर्ल नामक मूर्ति किस संग्रहालय में स्थित है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डांसिंग गर्ल जो मिली हुई है कांस्य की मूर्ति की मोहनजोदड़ो से, वो हमारी स्थित है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। कहाँ है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सिंधु घाटी में प्राप्त मोहरे बनी है। मैंने अभी क्या बताया? सलखड़ी या मिट्टी, तो मिट्टी की, इसका सही आंसर क्या होगा? मिट्टी की। मोहरे किसकी बनी हुई है? मिट्टी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधुवासी किस वृक्ष की पूजा करते थे? हालांकि बहुत वृक्षों के प्रमाण मिले हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो मोहरों पे और जगह मृदभांडों पे प्रमाण मिले हैं वो सबसे ज्यादा पीपल के पेड़ के मिले हैं। आज भी हमारी सिंधु हिंदू सभ्यता में पीपल के पेड़ की पूजा की जाती है। तो सबसे अधिक पीपल के वृक्ष के प्रमाण मिले हुए हैं। देखिए स्वास्तिक का चिन्ह हो गया, पीपल का पेड़ हो गया, सिंदूर लगाने का प्रमाण हो गया, ये सब ऐसी बहुत सारी देन है जो सिंधु सभ्यता से हमको मिली है, जिसकी आज भी हम पूजा करते हैं या उन चीजों को मानते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? रुद्रदामन, राय बहादुर, दयाराम साहनी, प्रतिहार नरेश भोज, गौतम बलश्री। तो ये सब तो इतिहास के करेक्टर है, यही एक है राय बहादुर दयाराम साहनी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? राय बहादुर दयाराम साहनी। हालांकि कनिंघम के नेतृत्व में खुदाई की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वेद में चमड़े पर अग्नि के देवता के चित्र का उल्लेख है? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कला से रिलेटेड और ये पूछा गया है पीजीटी 2010 में। तो याद रखिए ऋग्वेद में ऐसा है, ऋग्वेद में चमड़े पे वर्णन किया गया है कि चमड़े पे अग्नि की मूर्ति बनाकर उसकी पूजा की जाती थी। तो ये होगा चमड़े पर। तो ये दिया कहाँ है? ऋग्वेद। कहाँ दिया गया है? ऋग्वेद में। अग्नि के देवता की पूजा की। भारतीय कला का सबसे प्राचीन केंद्र, देखिए पीजीटी 2010 में अजंता, महाबलीपुरम, सिंधु घाटी सभ्यता, खजुराहो। तो इसमें अगर बात करेंगे, अगर पूरा दिया रहता तो इसमें प्रागैतिहासिक काल का भीमबेटका और ये सब हो जाता, लेकिन इसमें क्वेश्चन के हिसाब से क्या होगा? सिंधु घाटी सभ्यता। ये भी पीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पुरातात्विक महत्व का स्थल लोथल कहाँ स्थित है? लोथल भारत के गुजरात में स्थित है, एक बंदरगाह नगर था, ठीक है। यहीं पे पोर्ट यार्ड दुनिया का पहला कृत्रिम बंदरगाह मिला हुआ है। तो वो जगह कहाँ है? गुजरात, कच्छ जिल, कच्छ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है सिंधु घाटी सभ्यता के उत्खनन से कौन कौन से पुरातत्वविद संबंधित है। तो इसमें बहुत सारे पुरातत्वविद के नाम दिया है। तो इसमें आर एस रंधावा, कार्ल खंडावले, एस के कुमार स्वामी, रखाल दास बनर्जी, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट आता है। तो रखाल दास बंदोपाध्याय रिलेटेड से सिंधु सभ्यता की खोज से। ये देखिए व्याख्या भी लिखी हुई है, दयाराम साहनी और Rakhal Das Banerjee, R D Banerjee. Next question है, दजला फरात नदियों के दोआब में पनपी सभ्यता है। देखिए सिंधु सभ्यता के समय ही दो सभ्यताएं बहुत इंपॉर्टेंट थी। एक सभ्यता थी मिस्र की जो नील नदी के किनारे थी, कहाँ थी? नील नदी के किनारे थी। और दजला फरात जो सभ्यता थी वो सभ्यता आपकी कहाँ आएगी? मेसोपोटामिया नदी के किनारे। कहाँ आएगी? मेसोपोटामिया के किनारे। और सिंधु सभ्यता का मेलुहा नामक स्थल जो था, यहाँ से व्यापार केंद्र भी जुड़ा हुआ था मेसोपोटामिया का। देखिए व्याख्या भी लिखी हुई है, दजला फरात नदियों के दोआब में मेसोपोटामिया की सभ्यता थी। मेसोपोटामिया शब्द का आशय दो नदियों के मध्य है, उत्तर पूर्व में दजला तथा दक्षिण में फरात, ठीक है। और मिस्र की सभ्यता नील नदी घाटी के पे थी ही।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो भी सिंधु सभ्यता से रिलेटेड है। टीजीटी 2009 में आया हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा एक नगर हड़प्पा संस्कृति का नहीं था? तो हड़प्पा से रिलेटेड नगरों के नाम आपको मालूम ही है। लोथल था, कालीबंगा था, ये गुजरात में, ये राजस्थान में, बनावली हरियाणा में, तो गिरिनार नहीं था। सही आंसर क्या हो जाएगा? गिरिनार। ये हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड स्थल नहीं है। फिर है लोथल स्थित है, कहाँ स्थित है? भारत के गुजरात में। कहाँ स्थित है? भारत के गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता में प्राप्त पूर्ण परिपक्व प्रमाणिक कितने स्थलों को नगरों की संज्ञा दी जा सकती है? हालांकि छह नगर हैं, ठीक है, छह नगर हैं, लेकिन ये टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया और इसमें क्या किया गया, आंसर जो दे दिया गया केवल हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को सही माना गया, लेकिन इसके सही आंसर क्या होगा? छह होगा। इसमें भी आयोग का ही आंसर लगाया गया है दो, लेकिन इसका सही आंसर क्या है? छह नगर है, ठीक है, छह नगर हैं। अगर आपको किसी प्रमाणिक किताब में अब मिलने लगे, एनसीईआरटी में मिल जाए, तो अब आप आंसर मारिएगा छह नगर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तब धौलावीरा और का उत्खनन इसमें नहीं डाला गया। समय है सिंधु घाटी सभ्यता के समय अवधि क्या है? तो जो समय अवधि दी गई है वो 1700 ईसा पूर्व तक दी गई है। 2500 से 1700 ईसा पूर्व सिंधु सभ्यता की परिपक्व अवस्था की डेट है, तो 2500 से 1750 ईसा पूर्व, ये सही आंसर होगा इसका। इसके बाद आर्यों का आक्रमण भारत में हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा रिलेटेड है, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा में पाई गई सीलें किस माध्यम से बनाई गई हैं? तो मैंने सीलों के बारे में पहले भी बताया था, फिर बता दे रहा हूं कि सीलें अधिकतर मिट्टी या टेरिकोटा की बनाई गई हैं, पकी हुई मिट्टी की बनाई गई हैं, टेरिकोटा के माध्यम से सीलों का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीले का मतलब मोहर, सीले का मतलब मोहरे। नगरीय सभ्यता का प्रथम उदाहरण कहाँ से मिलता है? तो अगर भारत में बात करें नगरीय सभ्यता का उदाहरण या विश्व में बात करें तो सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता से ही मिलता है। तो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा इसका सही आंसर हो गया, इसमें सोचना नहीं। कौशाम्बी तक्षशिला जो है ये हमारे द्वितीय नगरीकरण के समय है, जब भारत में सोलह महाजनपद थे उस समय के ये नगर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है हड़प्पा मोहनजोदड़ो किस सभ्यता से संबंधित है? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो स्थल जो है वो हमारे सिंधु सभ्यता से रिलेटेड है। देखिए टीजीटी 2003 में ये क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत आसान आसान क्वेश्चन कला में आते हैं, है ना। आप टिपिकल मत बनिए, कला के इसी तरह के आसान क्वेश्चन पढ़िए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आसान क्वेश्चन गलत मत करके आइएगा बस। देखिए इसका प्रमाण है, ये आए हुए ही क्वेश्चन है जो टीजीटी और पीजीटी में आए हैं। अब सिंधु सभ्यता से आपको बहुत कठिन क्वेश्चन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है।
मेरा भी उद्देश्य यही है कि आप लोग किसी भी सब्जेक्ट को बहुत हार्ड मत समझिए, नॉर्मल समझिए। देखिए आए हुए क्वेश्चन आपको खुद बता रहे हैं, प्रत्यक्ष प्रमाण है कि क्वेश्चन का स्तर क्या रहता है। ये भी क्वेश्चन देखिए टीजीटी 2003 में आया है। प्रथम धातु निर्मित मूर्ति किस सभ्यता से प्राप्त हुई है? सिंधु सभ्यता से प्राप्त हुई है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सिंधु सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ठोकरा विधि संबंधित है। ठोकरा एक विधि है, मूर्ति निर्माण की विधि है और ये ब्रोंज कास्टिंग से संबंधित है, है ना। लॉस्ट वैक्स है जो कल मैंने बताया था खूब कायदे से आपको कैसे मोम से एक ढांचा बनाया जाता है, उसके बाद उस ढांचे के ऊपर क्या कहते हैं गर्म करके मेटल को डाल दिया जाता है लिक्विड फॉर्म में, फिर वो मेटल जम जाता है और बाद में उस मेटल को जब गर्म किया जाता है तो मोम पिघल के मूर्ति के अंदर से निकल जाता है। लॉस्ट वैक्स टेक्निक जो है वही टेक्निक ढोकरा विधि से संबंधित है। भारत की जनजाति इसको बनाती थी, तो इस सम, इससे रिलेटेड क्या है? ब्रॉन्ज कास्टिंग। क्या हो जाएगा? ब्रॉन्ज कास्टिंग मूर्ति निर्माण की एक कला है, इसीलिए कला में ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में जानने के लिए प्रमुख स्रोत की पहचान कीजिए। तो प्रमुख स्रोत क्या है? उत्खनन है। प्रमुख स्रोत क्या है? उत्खनन है। सिक्के, पांडुलिपि, अभिलेख, ये तीनों नहीं है, क्या है? पुरातात्विक उत्खनन। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरातात्विक स्थल लोथल कहाँ पे स्थित है? देखिए क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, फिर आया है राजस्थान पीसीएस में ड्राइंग वाले पेपर में आया है। कहाँ स्थित है? लोथल, गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सिंधु सभ्यतावासी किसकी पूजा करते थे? सिंधु सभ्यतावासी किसकी पूजा करते थे? इंद्र और वरुण की पूजा वैदिक काल में होती थी। पशुपति की पूजा के प्रमाण मिले, मोहर जो मिली है उसमें पशुपति मिला है। भैंसा, गेंडा, ब्याग, हाथी उसके अगल बगल बैठे हैं, तो वो क्या है? पशुपति है। शिव के प्रमाण यहाँ से मिलने लगते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के भवन निर्माण में कौन सी सामग्री प्रयोग की जाती थी? हमेशा पक्की ईंटें। सही आंसर क्या है? पक्की ईंटें, ईंट पकाई हुई ईंट, आग में पकाई हुई ईंट, पत्थर और कास्ट नहीं उपयोग किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है ये भी सिंधु सभ्यता से रिलेटेड है। सिंधु सब घाटी की सभ्यता के संदर्भ में जानने के लिए निम्नलिखित में से प्रमुख स्रोत कौन से हैं? तो प्रमुख स्रोत कौन से हैं? ये देखिए फिर रिपीट हुआ है 2014 में आरपीएससी में, पुरातात्विक उत्खनन। क्या है? पुरातात्विक उत्खनन सही स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आपको लग रहा होगा आपकी कला में देखिए कितने आसान क्वेश्चन आते हैं, इस वजह से कला बहुत लोग लेते हैं और कला पे मेहनत करते हैं, और कला पे आप थोड़ी सी भी मेहनत कर लेंगे तो नो डाउट आपका सिलेक्शन पक्का है। लोथल और कालीबंगा दोनों स्थल किससे रिलेटेड हैं? हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड है, गुजरात में स्थित है। ये बात गलत हो गई क्योंकि कालीबंगा कहाँ स्थित है? राजस्थान में स्थित है। पूर्व मौर्यकालीन स्थल है, तो पूर्व मौर्यकालीन स्थल तो है ही है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है? हड़प्पाकालीन स्थल है, हड़प्पाकालीन स्थल।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा सभ्यताएं कहाँ स्थित है? मैंने बताया जब भारत एक था तब खुदाई हुई, जब पाकिस्तान अलग नहीं हुआ था। पाकिस्तान में स्थित है ये दोनों नगर, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा इस समय कहाँ है? पाकिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, पुजारी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? बराक घाटी से, मड़ा घाटी से, बागेश्वर से, सिंधु घाटी से। तो पुजारी की मूर्ति हमारी कहाँ से प्राप्त हुई है? सिंधु घाटी से प्राप्त हुई है। और सिंधु घाटी में भी कहाँ से प्राप्त हुई है? अगर बात करें हड़प्पा नामक स्थल से प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा हड़प्पा से प्राप्त प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प पुरुष धड़ जो बना हुआ है, किसका बना हुआ है? लाल चूने पत्थर का। इसलिए बार बार पूछा जाता है क्योंकि अधिकतर मूर्तियां टेरिकोटा की बनी हुई हैं जो भी मिला हुआ है, या कांस्य की मूर्ति मिली हुई है। यही एक ऐसा है जो किससे बना है? लाल चूने पत्थर का। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? लाल चूना पत्थर। ये क्वेश्चन देखिए आपका आया है, केवीएस में आया हुआ है, केवीएस शॉर्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता आलमगीरपुर में दिखाई देती है? आलमगीरपुर भी एक स्थल है, है ना, जो हड़प्पा से रिलेटेड है, और ये कहाँ है? मेरठ में हिंडन नदी के किनारे है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हड़प्पा। क्या हो जाएगा? हड़प्पा। ये देखिए इसकी व्याख्या देख लीजिए, उन्नीस सौ अट्ठावन में यमुना के सहारे हिंडन नदी के किनारे पर स्थित है आलमगीरपुर। इसकी खोज यज्ञदत्त शर्मा ने की थी। हड़प्पा का सबसे पूर्वी स्थल है। हड़प्पा का सबसे पूर्वी स्थल क्या है? आलमगीरपुर है। ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान पर पक्षी का पिंजरा पाया गया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। और हड़प्पा, चंदूगढ़, लोथल और कालीबंगा, ये देखिए डीएसएसबी में आया है, एक नया तरह का क्वेश्चन है। तो हड़प्पा में पिंजरा पाया गया है। पक्षी का पिंजरा कहाँ पाया गया है? हड़प्पा के उत्खनन में पाया गया है। ये एक नया आपको क्वेश्चन मिला। फिर है, किस शहर में सूती कपड़े का एक टुकड़ा मिला हुआ है? तो सूती कपड़े का जो टुकड़ा मिला हुआ है हड़प्पा, लोथल, रंगपुर और रोपड़, बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे। और सही आंसर इसका है क्या? दो ही स्थल याद रखिए, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से बहुत क्वेश्चन पूछते हैं। जब आपको कुछ ना समझ में आए तो हड़प्पा या मोहनजोदड़ो में से एक मार दिया करिए। सही आंसर इसका है हड़प्पा। यहाँ पे एक डिबिया के अंदर क्या कहते हैं मिला हुआ है आपको सूती कपड़े का एक टुकड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो भी सिंधु सभ्यता से रिलेटेड है और डीएसएसबी में पूछा गया है, विभाजित बालों के बीच महिलाओं द्वारा लाल रंग का सिंदूर लगाने की परंपरा कहाँ से मिली है? हड़प्पा परंपरा है, मोहनजोदड़ो परंपरा है, तो कहाँ की है? मोहनजोदड़ो। इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? हड़प्पा परंपरा या मोहनजोदड़ो परंपरा, सिंधु घाटी परंपरा। तो इसका देखिए सही आंसर तो होना चाहिए सिंधु घाटी परंपरा, क्योंकि दो तीन जगह से मिलते हैं, लेकिन अगर बेसिक एक जगह की बात आप करते हैं तो हड़प्पा परंपरा इसका सही आंसर होगा। हड़प्पा और उसके नजदीक के स्थलों में मांग में सिंदूर लगाने को मिला है। लेकिन ये जब यहाँ सिंधु घाटी परंपरा भी दे रखा है तो सिंधु घाटी सभ्यता से हड़प्पा भी और मोहनजोदड़ो भी संबंधित है? तो इसका सही आंसर हड़प्पा परंपरा है, लेकिन होना चाहिए क्या? सिंधु घाटी परंपरा, लेकिन आयोग ने मांगा है, माना है क्या? हड़प्पा परंपरा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है वर्तमान में हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्र किस देश में स्थित है? हड़प्पा सभ्यता अब उत्तर प्रदेश में, मतलब भारत में भी है, पाकिस्तान में भी है, लेकिन केवल हड़प्पा की बात करेंगे तो हड़प्पा स्थल अगर दिया रहता तो वो पाकिस्तान है, तो उस हिसाब से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? कांस्य मूर्तियां, नगर नियोजन, टेरिकोटा खिलौने, महान स्नान घर, सारी चीजें हड़प्पा सभ्यता से पाई गई हैं, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? उसका नगर नियोजन। क्या इंपॉर्टेंट है? नगर नियोजन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये भी डीएसएसबी में पूछा गया क्वेश्चन है। फिर ये देखिए टीजीटी 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है, हड़प्पा का संबंध है इंडस वैली से, मिस्र से, ईरान से। इंडस वैली या सिंधु सभ्यता। इंडस क्या हुआ? यूरोपियों ने, है ना, इंडस किसको बोला? सिंधु को बोला, तो सिंधु नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ है? देखिए हड़प्पा में जो बर्तन मिले हैं वो नॉर्मली रंगे जाते थे काले लाल रंग से, लेकिन उसमें जो ऊपर से चित्रकारी की जाती थी वो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो हमेशा लाल रंग से की जाती थी। तो ब्लैक मृदभांड होते थे, काले रंग के से पोत दिया जाता था और उस पर लाल रंग से चित्रकारी की जाती थी। नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर मिले हैं कहाँ से? हड़प्पा सभ्यता से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हड़प्पा संस्कृति के अवशेष कहाँ पर स्थित है? नेपाल में, चीन में, दोनों गलत हो गया। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तो अफगानिस्तान में थोड़े बहुत हैं। उत्तर पूर्व हड़प्पा कालीन स्थल है वहां पे, लेकिन सबसे ज्यादा कहाँ है? पाकिस्तान में है, तो पाकिस्तान इसका सही आंसर हो गया। चीन और तिब्बत में तो एकदम नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हड़प्पन सभ्यता किसे कहते हैं? वैदिक सभ्यता को, मुगल सभ्यता को, गुप्त सभ्यता को, हड़प्पा सभ्यता सिंधु सभ्यता को बोला जाता है, क्योंकि सिंधु नदी के जो पांच सहायक नदियां हैं तो सिंधु और इन सब के किनारे बहुत सारे स्थल मिले हैं, इसलिए इसको सिंधु सभ्यता बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है आपका आरपीएससी ड्राइंग 2014 में, हड़प्पा से प्राप्त पुरुष नर्तक का धड़ बनाया गया है। किससे बनाया गया है? स्लेटी चूना पत्थर से, मृद शिल्प से, बलुआ पत्थर से, कांसे से। तो ये देखिए फिर वही क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, स्लेटी चूना पत्थर से, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है, हड़प्पा कालीन मोहरों पर तीन सिंहों वाले योगी तथा चारों ओर पशु आकृतियों से घिरे चित्र की पहचान किसके रूप में की गई? शिव के रूप में की गई है। किसके रूप में की गई है? शिव के रूप में की गई है। तो रुद्र, महायोगी, तपस्वी, पशुपति, तो पशु चारों तरफ से घेरे हैं इसलिए इसका नाम पशुपति है या शिव है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इसकी व्याख्या आप ई बुक में आराम से देख सकते हैं। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति मोहरे की आकृतियां क्या दर्शाती हैं? पशुओं से घिरे हुए योगी का शिव।
खड़े हुए, पुरुष आकृति, ब्राह्मणी पुरुष, जानवरों की आकृति, पशुओं से घिरे हुए योगी का शिव। सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। ये क्वेश्चन देखिए केवीएस में पूछा गया है, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, बस पूछने के तरीके अलग अलग बदल गए हैं। बाढ़ से मोहनजोदड़ो कितनी बार नष्ट हुआ है? तो यहाँ पे थोड़ा सा आप समझ लीजिए कि बाढ़ तो बहुत बार आई, लेकिन जो खुदाई हुई उससे प्रमाणिक जो पता चलता है सात बार हुआ है। थोड़ा सा यहाँ मैं आपको समझाना चाहूंगा सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति और सिंधु सभ्यता का विनाश। सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति और विनाश पे बड़े अपवाद रहते हैं, इसको थोड़ा सा आप समझ लीजिए। सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति जो हुई है और विनाश जो हुआ है वो किन कारणों से हुआ है। पहली चीज आप देखिए, शहरों का निर्माण कैसे होता है। सबसे पहले हम देखते हैं प्राग ऐतिहासिक काल में आते हैं, नवपाषाण काल में हमने कृषि व्यवस्था चालू कर दी। कृषि व्यवस्था चालू कर दी तो कृषि की सुरक्षा के लिए स्थायी बस्तियां बसाने लगी। स्थायी बस्तियां बसाए, नदियों के किनारे बसे, उर्वरक क्षमता बची और खेती के यंत्र जब विकसित हुए तो हम लोग जो उत्पादन करने लगे वो उत्पादन क्या हो गया, सरप्लस हो गया, अधिक हो गया। खाने से अधिक जब उत्पादन हो जाएगा तो उस उत्पादन को हम बिक्री के लिए बाजार ले जाने लगे। और बिक्री उस समय कैसे होती थी, बार्टर सिस्टम से होती थी, लेन देन से। कोई गेहूं उगा रहा है किसी स्थल पे, कहीं पे चना उग रहा है, कहीं पे मूंग उग रही है, कोई मिट्टी के बर्तन बना रहा है, कोई कुम्हार का काम, कोई लकड़हारा का काम कर रहा है। तो इसके बदले में आदान प्रदान चीजों का होता था और इसके बदले में ये बार्टर सिस्टम चलने लगा। फिर क्या हुआ, ये बार्टर सिस्टम जब पहले शुरू में गांव के अंदर ही चलता था, फिर एक गांव से दूसरे गांव चलने लगा, फिर कई गांव आपस में जुड़ गए। और जब ये जुड़ गए तो किसान को ये समस्या होने लगी कि वो अपनी जगह छोड़ के कैसे जाए फसलों को बेचने, आदान प्रदान करने। तो उसने बीच में इमीडिएटर खोजे जो क्या करते थे, चीजों को रखे रहते थे और उसके बदले में दूसरी चीजें दे देते थे। यही इमीडिएटर जाके एक स्थल पे बस गए और वही इमीडिएटर क्या कहलाए, नगर की स्थापना। जैसे ये एक गांव ये है, एक गांव ये है, एक गांव ये है, एक गांव ये है। अब यहाँ बीच में एक केंद्र बना दिया गया जहां से ये सामान पहुंचाता, ये भी सामान पहुंचाता, ये भी सामान पहुंचाता, ये भी सामान पहुंचाता, और इसके बदले में बार्टर सिस्टम चलता था। उसको जो सामान चाहिए था वो लेके चला जाता, वो लेके चला जाता, ये सारे लेके चले भी जाते। और यही जो बाजार है, यही बाजार नगरों के रूप में विकसित हो गए। तो सिंधु सभ्यता के उदय का प्रमुख कारण क्या था? एग्रीकल्चर में सरप्लस होना। सरप्लस होने के कारण पहले विलेज में, फिर इंटर विलेज में क्या होना, बार्टर सिस्टम चालू होना, और जब इसी से व्यापार के केंद्र बन गए, और जब व्यापार के केंद्र बने वही नगर हो गए। आज भी नगरों की परिभाषा क्या है? जहां पचहत्तर परसेंट से अधिक पॉपुलेशन खेती के कार्यों से विरक्त हो वही नगर कहलाते हैं। तो ये नगर हो गए। और इसी तरह नगरों की उत्पत्ति हुई, मतलब सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति हुई। अगर हम बात करते हैं सिंधु सभ्यता के पतन की, तो पतन का मुख्य कारण भौगोलिक चेंजेस थे। भौगोलिक चेंजों में बाढ़ आना, अकाल पड़ना, नदियों का अपना मार्ग बदल देना, महामारी फैलना, इन सब कारणों की वजह से क्या हुआ, सरप्लस उत्पादन कम हो गया। जब सरप्लस उत्पादन कम हो गया तो बार्टर सिस्टम भी प्रभावित होने लगा और धीरे धीरे नगर गांव में बदलने लगे। तो सिंधु सभ्यता का कभी विनाश नहीं होता है, सिंधु सभ्यता नगरों से फिर ग्रामीण सभ्यता में बदल जाती है, इसके प्रमाण हम देखते हैं। तो सिंधु सभ्यता का विनाश किसी बाह्य आक्रमण और इस तरह नहीं हुआ है। सिंधु सभ्यता का विनाश जो हुआ है वो नगरों का फिर गांवों में बदल जाना है और उसका कारण प्राकृतिक प्रकोप है। और प्राकृतिक प्रकोप में बहुत सारी चीजें हुई, नदियों के मार्ग बदल गए, भूकंप वाले भी प्रमाण हमको कालीबंगा से मिलते हैं, उसके बाद बाढ़ के प्रमाण देख ही रहे हैं मोहनजोदड़ो से, महामारियों के भी प्रमाण मिलते हैं। इन सब कारण से जिसके कारण सरप्लस बंद हो गया और सरप्लस बंद होते ही पूरी अर्थव्यवस्था गड़बड़ हो गई और नगर गांव में धीरे धीरे बदल गए। इसका सही आंसर होगा सात हजार से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो रिलेटेड है किससे, मोहनजोदड़ो में पाए गए पुजारी राजा का वक्ष किससे बन किससे बना था, दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। पीतल, सेलखड़ी पत्थर, ब्लैक स्टेटाइट और सफेद क्ले। तो किससे बना हुआ था, ये बार बार क्वेश्चन आ रहा है, आपको मालूम है सेलखड़ी पत्थर। तो क्या होगा इसका आंसर, सेलखड़ी पत्थर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो रिलेटेड है मोहनजोदड़ो खोजों में पाई जाने वाली नृत्य करती लड़की की मूर्ति को कहाँ संरक्षित किया गया है। तो ये मैंने अभी आया था, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, देखिए ये फिर पूछा गया है। और ये कहाँ था, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। कहाँ है, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है। इसको आप वहां जाके देख सकते हैं आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है दुसाला उड़े योगी की मूर्ति किस खुदाई से प्राप्त हुई है। ये भी कहाँ की खुदाई से प्राप्त हुई है, आंसर होना चाहिए। तो ये मोहनजोदड़ो से दुसाला ओढ़े मूर्ति प्राप्त हुई है और इस पे डिजाइन भी बना हुआ है, साल पे डिजाइन भी बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है मोहनजोदड़ो स्नान घर के पूर्व दिशा में तथा स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ। देखिए मोहनजोदड़ो में एक कुषाणकालीन स्तूप भी मिलता है, कुषाणकालीन स्तूप भी मिलता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, कुषाणकालीन स्तूप जो मिला है मोहनजोदड़ो के स्नान घर के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए टीजीटी 2003 में आया है, सिंधु सभ्यता का प्रसिद्ध स्नानगार स्थल कहाँ है। तो ये मैंने बताया एक धार्मिक स्थल था, पूजा का स्थल था, और ये हमको मिला है कहाँ से, मोहनजोदड़ो से। कहाँ से मिला है, मोहनजोदड़ो से। तो इसका सही आंसर क्या होगा, मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है प्रथम कांस्य प्रतिमा किसकी है, नृत्यांगना की, योगी की, देवता की, पशु की। पहली मूर्ति भी देखिए स्त्री की है, वो भी नाचती हुई स्त्री की। इससे मनुष्य के विलास रूप को आप समझ सकते हैं कि उसने पहली मूर्ति भी बनाई तो किसकी, नाचती हुई लड़की की। तो नृत्यांगना है सही आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त दाढ़ी वाला आदमी और तांबे की नर्तकी, ये दोनों की दोनों संग्रहित है कहाँ? दिल्ली संग्रहालय में, राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली, नेशनल म्यूजियम दिल्ली में स्थित है। एक जानकारी और मिल गई कि दाढ़ी वाला भी वहीं स्थित है। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किस तट पर स्थित है? पूर्वी तट पे, पश्चिमी तट पे। तो हमेशा मोहनजोदड़ो जो है वो किसके तट पे स्थित है? ये पश्चिमी तट होगा। इसका आंसर क्या होगा? पश्चिमी तट। सिंध प्रांत में है, सिंधु घाटी के पश्चिमी तट पे, सिंधु नदी के पश्चिमी तट पे। मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति की ऊंचाई कितनी है? ये बहुत बात हो गई, 4.1 इंच, इंच में दिया है तो 4.1 इंच इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, प्राचीन स्थल मोहनजोदड़ो किस देश में मौजूद है? तो मोहनजोदड़ो इस समय पाकिस्तान में मौजूद है, सिंधु नदी के किनारे है, लड़काना जिले में है। सारी व्याख्या आप ई बुक के माध्यम से पढ़ सकते हैं। हड़प्पा काल की नृत्य करती लड़की किस माध्यम से बनी हुई है? तो ये कांसे की बनी हुई है, धातु तो चांदी, मिट्टी, सोना नहीं है, कांसा धातु है तो धातु की बनी हुई है। सही आंसर इसका ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो है मोहनजोदड़ो स्थित है। मोहनजोदड़ो पंजाब भारत में, कच्छ भारत में, इस्लामाबाद पाकिस्तान में, थोड़ा और अंदर गया है तो सिंध पाकिस्तान, सिंध प्रांत के पाकिस्तान में स्थित है। इस तरह के आज हमने सिंधु सभ्यता से आए हुए सारे कला में, प्रावधिक कला में आए हुए सारे क्वेश्चनों पे हमने बात कर ली है। अब बात करेंगे नए टॉपिक पे। नए टॉपिक पे मतलब प्राचीन भारत के और हिस्सों से जो संजो कला पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन पे बात करेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद।